हेलो एवरीवन, स्वागत है आपको एक और नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास टेन का मैथ का chapter one exercise 1.1 प्रश्नावली 1.1 का पूरा हम लोग समाप्त करेंगे आज उनको। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो आप यहाँ पे प्रश्नावली 1.1 का देखेंगे, प्रश्न नंबर एक देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। मतलब हम लोगों को करना है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके हम लोगों को एचसीएफ ज्ञात करना है। तो हमारा फर्स्ट प्रश्न यहाँ पे 135 और 225 का हम लोग यहाँ पे एचसीएफ निकालेंगे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो देखिए हमारा फर्स्ट प्रश्न था 135 और 225 है, ठीक है। तो सबसे प्रथम मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो यह फॉर्मूला है इनको याद रखेंगे मेरे साथियों। ए बराबर बी क्यू प्लस आर, क्या है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. और यहाँ पे देखेंगे जीरो जीरो आर से छोटा है या जीरो आर से बराबर होनी चाहिए और आर बी से छोटा होना चाहिए। मतलब कहने का आर जीरो से बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, और बी आर से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। इनको आप समझ जाएंगे। और इनको याद रखेंगे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से बनाने के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर. मैं आपको यहाँ पे समझा दूं, समझाता हूँ कि जैसे कि अगर आप, मैं यहाँ पे हम लोग जैसे तीन में, जैसे कि हम तीन में दस में भाग देते हैं, तीन में तीन से दस में भाग देते हैं, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे देखेंगे तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, तो घटाएंगे दस में से एक गया तो कितना आएगा, दस में से नौ जाएगा तो कितना आएगा, एक आएगा। तो हमारा एक यहाँ पर क्या होगा, शेषफल हो गया। क्या हो गया, शेषफल हो गया, शेषफल हो गया। देखिए तो इनको बीच वाला को हम लोग कहेंगे ए और इनको कहेंगे बी और इनको कहेंगे क्यू, और जो शेषफल आता है रिमाइंडर, इसको कहते हैं हम लोग आर, ठीक है। इनको क्या कहते हैं हम लोग, आर कहते हैं, ठीक है। आप लोग यहां तक समझ गए। ए इनको, बी इनको, क्यू इनको, आर इनको। मतलब अगर आप कहेंगे सर यहाँ पे ए बराबर बी क्यू प्लस आर में ए क्या है, बी क्या है, क्यू क्या है, आर क्या है, तो यही प्रोसेस है। देख लीजिए, इनको आप समझ लीजिए, यही प्रोसेस है, ठीक है, यही प्रोसेस है। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए। यहाँ तक समझने के बाद आपको यहाँ पे देखना है इन दोनों में कौन बड़ा है। देखेंगे अगर आप 135 में और 225 में देखेंगे सबसे बड़ा कौन है, तो हमारा 225 है। तो सबसे बड़ा हमारा 225 हो गया, तो सबसे बड़ा होगा ना, तो हम लोग ए का मान बड़ा वाला हो जाएगा। ए का मान बड़ा वाला कितना है, 225 है, तो हमारा ए का मान 225 हो जाएगा। और बी का मान यहाँ पे देखेंगे, बी का मान क्या होगा, यहाँ पे बी का मान 135 हो जाएगा। आ, ठीक है, आप उसके बाद क्यू आर जो मान रखेंगे तब आएगा। कब आएगा, जब मान रखेंगे तब आएगा। देखिए ए बी और क्यू रखेंगे, वहां पर हम लोग देखेंगे कितना मान रखेंगे और आर हमारा शेषफल कितना आएगा, वो तो बात की बात है, बात की बाद की बात है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ तक समझ गए। तो हमारा फॉर्मूला क्या था, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. तो हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला को पुट करते हैं। ठीक है, ए बराबर यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का फॉर्मूला है ए बराबर बी क्यू प्लस आर. यहाँ तक समझ गए। तो देखिए हमारा ए का मान सबसे बड़ा वाला है 225, तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एरो लगा देंगे। तो ए का मान हमारा 225 था। ठीक है, अब बी का मान कितना मानेंगे हम लोग, 135। देखिए अब यहाँ पर देखिए यहाँ पे 135, अब हम लोग यहाँ पे, मैं यहाँ पे रफ में आपको समझाता हूँ। यहाँ पे 225 आ इधर हम लोग भाग देंगे 135 से। जब हम लोग भाग देंगे, अगर आप यहाँ पे 2 से लगाते हैं तो हमारा ये मतलब 135 है तो दो, दो से लगाएंगे तो 270 हो जाएगा, तो 2 से नहीं लगेगा, 1 से लगेगा। 1 से लगाएंगे तो हमारा 135 हो जाएगा। उसके बाद 5 में से 5 गया 0 और 2 में से 3 नहीं घटेगा तो एक दहाई लेगा 12, 12 में से 3 गया 9, 90 आ गया। ठीक है, हमारा कितना आ गया, 90 आ गया। तो देखिए ये जो बीच वाला है यह हो गया हमारा ए का मान 135 हो गया बी, और जो यहाँ पे एक लगाए थे हम लोग यह, यह हो गया क्यू, और जो यहाँ पे शेषफल आया है यह हो गया आर। क्या हो गया, यह हो गया आर। तो देखिए ए का मान 225, बी का मान 135, और देखिए क्यू का मान यहाँ पर कितना है, एक लगाए हैं तो हमारा प्लस में शेषफल कितना आया है, 90 आ गया है। ठीक है, उसके बाद तो ये यहाँ तक अगर कर लेते हैं तो उसके बाद देखिए मैं आगे यहाँ पे आगे बढ़ाकर आपको बताता हूँ। यहाँ तक करने के बाद इनको भूल जाना है और एक को भूल जाना है, इस वालों को, बी वालों को और आर वालों को आपको देखना है। किनको देखना है, बी वालों को और आर वालों को देखना है। तो उसके बाद देखिए यह हो गया हमारा बी का मान 135, तो, तो इसको ले आएंगे इधर लिखेंगे तो 135 बराबर यह हो गया हमारा 90, बी के मान पर जगह पर यह आ जाएगा, कौन आ जाएगा, 90 आ जाएगा। फिर वही प्रोसेस हो जाएगा। क्या क्या कीजिए आप, देखिए यहाँ पे 135 में इस नब्बे से भाग दीजिए, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, दो से नहीं लगेगा एक से लगेगा, तो नब्बे कम नब्बे हो जाएगा। हो गया। अब घटाइए, यहाँ पे घटा लेंगे, पाँच में से जीरो गया पाँच, और तेरह में से आपका चार नौ गया तो कितना आएगा चार, पैंतालीस से आएगा। तो यह हो गया बी, सॉरी यह हो गया आपका ए, यह हो गया बी, यह हो गया क्यू, यह हो गया आर। मतलब आपको लिखने के लिए यहाँ पे मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए तो एक सौ पैंतीस और नब्बे, नब्बे में देखिए क्यू का मान कितना आया है, एक आया है। अगर नब्बे में एक से गुना करेंगे तो नब्बे, अब प्लस यहाँ पे आपका शेषफल कितना आया था पैंतालीस, तो प्लस पैंतालीस हो जाएगा। यहाँ तक समझ गए। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, एक सौ पैंतीस को एक को भूल जाना है। अब नब्बे या पैंतालीस को हम लोग लेंगे, तो नब्बे या पैंतालीस में सबसे बड़ा कौन है, नब्बे है, तो नब्बे को इधर लगाएंगे, ठीक है। आप पैंतालीस को इधर रख लेंगे। फिर यहाँ पे वही बात भाग करके देख लीजिएगा, नब्बे में आप पैंतालीस से भाग करके देखिए, पैंतालीस गुना नब्बे दो आया, और शेष पर हमारा जीरो बच गया, ठीक है, आर जीरो बच गया। तो यहाँ पे देखें गुना करेंगे, जैसे गुना की हम लोग दो से लगाए, यहाँ पे आपका बी क्यू है और क्यू दो, और प्लस हमारा शेषफल कितना गया था, जीरो आ गया। जब तक जीरो नहीं आएगा तब तक हम लोग ऐसा करते रहेंगे, लेकिन हमारा यहाँ पे शेषफल जीरो आ गया तो अब हम लोग यहाँ पर छोड़ देंगे। तो इतना इतना तक आ जाते हैं, तो उसके बाद लिखेंगे H C F, H C F बराबर हो जाएगा, देखिए यहाँ वाला मान आपका होता है, कभी भी बनाइएगा एच सी एफ तो यहाँ वाला जो मान होगा वही आपका एच सी एफ प्राप्त हो जाएगा। तो हमारा एच सी एफ पैंतालीस आ जाएगा, राइट आंसर आपका यही हो जाएगा। तो I hope दोस्तों हमको पूरा उम्मीद है कि आप लोग यहाँ तक समझ पाए होंगे। देख प्रश्नावली एक पॉइंट एक का आपका एक नंबर सवाल हो गया हमारा कंप्लीट, देख लीजिए। और यहाँ से आप क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए इनको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। फिर आगे बढ़ा देता हूँ, इनको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हो गया। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए। तो मैं आपको दूसरी का वहां पे प्रश्न है उनको हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए दो नंबर प्रश्न हमारा कितना है, देखिए दो नंबर मतलब एक नंबर का पूर्णांक संख्या दो नंबर एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस है, ठीक है, अड़तीस हजार दो सौ बीस है। चलिए हम लोग इनको देखते हैं, आगे बढ़ाकर हम लोग यहाँ पे दो नंबर वालों को सॉल्व करते हैं। तो दो नंबर वाला कितना है हमारा एक सौ छियानवे, आप देख लीजिए बुक निकाल कर बढ़ जाइए, एक एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस है।
अड़तीस हजार दो सौ बीस है। हो गया यहाँ तक। फिर वही प्रोसेस से हम लोग आएंगे, जैसे कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यही फॉर्मूला लगाएंगे, इक्वल विभाजन एल्गोरिथम वाला फॉर्मूला, यही फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे। तो यहाँ पर हॉल में लिखेंगे, हॉल में देखिए सब एक सौ छियानवे में इसमें सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा हमारा यही है। तो देखिए सबसे बड़ा हमारा यही है। देखिए एक सौ छियानवे में सबसे बड़ा कौन है, अड़तीस हजार दो सौ बीस है। यह जिसको मुंह खुला रहेगा वह बड़ा आदमी होता है ना। चाय या नाश्ता करने के लिए बड़े आदमी के, के लिए खुला द्वार रहता है, ठीक है। तो एक सौ छियानवे में सबसे बड़ा यह हो गया। तो हम लोग फॉर्मूला कौन लगाएंगे, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यही फॉर्मूला लगाएंगे तो हमारा ए का मान सबसे बड़ा वाला होगा। सबसे बड़ा कौन है, यहाँ पे आप एरो लगा लीजिए, अड़तीस हजार दो सौ बीस ए का मान बराबर बी का मान क्या होगा, एक सौ छियानवे, और क्यू का मान तो आप भाग कीजिए तब रखिए। तो क्या कीजिए, यहाँ पर रफ कीजिए, अड़तीस हजार दो सौ बीस में रफ कीजिए, एक सौ छियानवे है, भाग देना है तो एक सौ छियानवे से आप यहाँ पे भाग लगाइए। जब आप एक सौ छियानवे से भाग लगाएंगे, कितना से लगाएंगे, दो से लगाएंगे, तीन से, चार से, पाँच से, माने कट जाना चाहिए। अब यानी आपको मतलब जैसे एच सी एफ टाइप का बनाया जाता है, भाग नहीं होता, मतलब भाग टाइप का एच सी एफ टाइप का भाग विधि वाला बनाया जाता है। तो आप हमको मैं, आपको मैं बताता हूँ, अगर आप एक सौ पंचानवे से लगे डायरेक्ट, अगर एक सौ पंचानवे से लगाते हैं ना तो यह डायरेक्ट आपका कट जाएगा। देख लीजिएगा आप इसी करके डायरेक्ट यह सभी का सभी कट जाएगा। देख लीजिएगा, घटाइएगा इतना आ जाएगा, गुना कीजिएगा एक सौ छियानवे में आ गुना एक सौ पंचानवे में तो आपका इतना आ जाएगा अड़तीस हजार दो सौ बीस। तो कितना से लगाए थे हम यहाँ पे, देखिए यह हो गया आपका कौन है ए, यह हो गया बी, यह हो गया क्यू, हमारा शेषफल यह कट गया जीरो आया तो शेषफल आर हमारा जीरो हो जाएगा। तो हमारा क्यू कितना है, देखिए ए का मान इतना और बी का मान एक सौ छियानवे और क्यू का मान यहाँ पर देखिए एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे अब प्लस आर मतलब शेषफल, शेषफल कितना है जीरो। तो एच सी एफ हमारा क्या हो जाएगा, H C F, H C F हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ वाला हमारा एच सी एफ होता है। कहाँ वाला होता है हमारा एच सी एफ, यहाँ वाला होता है। तो हमारा एच सी एफ कितना हो जाएगा, एक सौ छियानवे हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर राइट यहाँ पे हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका हम लोगों का दो नंबर भी कंप्लीट हो गया और आप फटाफट इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, तो I hope दोस्तों हमको पूरा उम्मीद है कि आप लोग दो नंबर प्रश्न भी समझ चुके हैं। तो आप क्या कीजिए, तीन नंबर जो वाला जो प्रश्न है तीन नंबर, उनका आंसर आप लोग कमेंट में बताइए। देखिए हम आपको मैं बताता हूँ, आठ सौ सड़सठ और कितना है, आठ सौ सड़सठ दो सौ पचपन। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, बुक में आप बुक लेकर बढ़ जाइए। देखिए यहाँ पर बुक पर देख सकते हैं, बुक में आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन है। तो आप क्या कीजिए, आपको मैं इसको होमवर्क में आपको दे देता हूँ, ठीक है, इसको मैं होमवर्क में दे, दे, देता हूँ। आप बनाकर इनको कमेंट में बताइए। सबसे पहले जो कमेंट करेंगे, सही सही बनाकर कमेंट करेंगे, उनको कमेंट मैं पिन कर दूंगा और अगले वीडियो में उनका नाम भी लूंगा।